हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel book hive educator पर। तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर से 6 अगस्त के CURRENT AFFAIRS के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए फिर इसे शुरू करते हैं। तो जो पहला प्रश्न है वो है कि MARUTI SUZUKI का नेक्सा ब्रांड शुरुआत के पाँच साल में देश का कौन सा सबसे बड़ा खुदरा वाहन ब्रांड बन गया है? तो इसका सही उत्तर है तीसरा। तो अगर इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो MARUTI SUZUKI का तीसरा नेक्सा ब्रांड शुरुआत के पाँच साल में देश का तीसरा सबसे बड़ा खुदरा वाहन ब्रांड बन गया है। नेक्सा की अभी कार बाजार में 11 फीसदी से कुछ अधिक हिस्सेदारी है और मारुति की सालाना बिक्री में यह 20 फीसदी फीसदी से ज़्यादा योगदान देता है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न 2020 की सूची में भारत एक पायदान फिसलकर कौन से स्थान पर पहुँच गया है? तो इसका सही उत्तर है चौथे स्थान पर। तो हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न 2020 की सूची में भारत एक पायदान फिसलकर चौथे स्थान पर पहुँच गया है। इस सूची में पेटीएम 16 अरब डॉलर के मूल्यांकन के साथ वैश्विक स्तर पर तेरहवें स्थान पर है। तो हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2020 का ये लिस्ट है जिसमें भारत इस बार चौथे स्थान पर रहा है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। तीसरा प्रश्न है कि सन फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज ने कोरोना के मरीजों के लिए कितने रुपए की एक फ्लूगार्ड टैबलेट लॉन्च की है? तो इसका सही उत्तर है बी पैंतीस रुपये। तो सन फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्री ने कोरोना के मरीजों के लिए पैंतीस रुपये की एक फ्लू गार्ड टैबलेट लॉन्च की है। इस टैबलेट में फेविपिराविर की 200 mg की डोज है। SUN PHARMA दुनिया की चौथी और देश की सबसे बड़ी जेनरिक फार्मा कंपनी है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। चौथा प्रश्न है कि महेंद्र सिंह धोनी को पीछे छोड़कर इंग्लैंड के कप्तान डैश बतौर कप्तान सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। तो इसका सही उत्तर है बी इयन मॉर्गन। तो महेंद्र सिंह धोनी को पीछे छोड़कर इंग्लैंड के कप्तान इयन मॉर्गन बतौर कप्तान सबसे ज़्यादा 215 छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। उन्होंने आयरलैंड के खिलाफ तीसरे वनडे में यह उपलब्धि हासिल की है। तो आते हैं अब पांचवें प्रश्न पर। तो पांचवा प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में हाल ही में एक मास्क अनेक जिंदगी जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई है? तो इसकी शुरुआत हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा की गई है। तो मध्य प्रदेश राज्य के शहरी विकास और आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने हाल ही में एक मास्क अनेक जिंदगी जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के अंतर्गत एक मास्क बैंक की स्थापना की गई है, जहां लोग मास्क दान कर सकते हैं। इसके अंतर्गत यह भी है कि अगर कोई बिना मास्क के पाया जाता है तो उसके, उसको जुर्माना के साथ दो मास्क भी दिया जाएगा। तो इसमें जो बिना मास्क के पाया जाता है उसको जुर्माना के साथ मास्क भी देने का स्कीम है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर छठा प्रश्न कि हरियाणा में भी पंचायती चुनाव में महिलाओं के लिए कितनी फीसदी सीटें अब आरक्षित करने की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर है पचास फीसदी सीटें। तो हरियाणा में भी पंचायती चुनाव में महिलाओं के लिए पचास फीसदी सीटें अब आरक्षित करने की घोषणा की गई है, जिसके लिए राज्य सरकार ने सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है। इस घोषणा का उद्देश्य महिलाओं को पचास फीसदी आरक्षण मिलने से ग्रामीण विकास तेजी से हो सके और राज्यों में महिला सशक्तिकरण बढ़े। और वैसे भी पंचायती राज में मिनिमम थर्टी परसेंट सीटें तो महिलाओं के लिए आरक्षित रखनी ही पड़ती है। और क्योंकि पंचायती राज स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आता है, राज्य सूची के अंतर्गत आता है, तो इसलिए ये राज्य सरकार पर डिपेंड करता है। इससे रिलेटेड जो भी लॉ वगैरह होते हैं वो राज्य सरकार के द्वारा बनाए जाते हैं। तो इसी के मद्देनज़र हरियाणा सरकार ने इस स्टेप को लेते हुए यहाँ पर पंचायती राज में महिलाओं के लिए पचास फीसदी सीटें आरक्षित की हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। सातवां प्रश्न है कि ज़रूरतमंद और गरीबों को आठ रुपये प्रति प्लेट में स्वस्थ और पौष्टिक भोजन देने के लिए किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत करने का निर्देश दिया है? तो इसका सही उत्तर है राजस्थान सरकार। तो राजस्थान सरकार ने हाल ही में राज्य में ज़रूरतमंद और गरीबों को आठ रुपये प्रति प्लेट में स्वास्थ्य और पौष्टिक भोजन देने के लिए इंदिरा रसोई योजना शुरू करने का निर्देश दिया है, जिसके लिए राज्य सरकार प्रतिवर्ष सौ करोड़ खर्च करेगी। तो आठवां प्रश्न है कि निम्न में से निम्न में से किस देश की कैबिनेट ने नए राजनीतिक नक्शे को मंजूरी दे दी है, जिसमें भारत के कई इलाकों को अपने देश में दिखाया गया है? तो इसका उत्तर है पाकिस्तानी कैबिनेट ने। तो पाकिस्तानी कैबिनेट ने हाल ही में एक नए राजनीतिक नक्शे को मंजूरी दी है, जिसमें भारत के कई इलाकों को अपने देश में दिखाया गया है। इस राजनीतिक नक्शे में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, जूनागढ़ को पाकिस्तान का भाग बताया गया है। तो अब जो नौवां प्रश्न है वो है कि हाल ही में किसने अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर का हनुमानगढ़ी में दर्शन और भूमि पूजन किया है? तो सही उत्तर है बी नरेंद्र मोदी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर का हनुमानगढ़ी में दर्शन और भूमि पूजन किया है, जिसके साथ ही मंदिर निर्माण का शुभ आरंभ हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राम जन्मभूमि मंदिर की नींव में नौ शिलाएँ रखी हैं। अब चलते हैं दसवें प्रश्न पर। तो जो दसवां प्रश्न है वो है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में चीन की सीमा से लगे किस राज्य के गाँवों में पर्यटन को बढ़ावा देने का निर्णय लिया है? तो इसका सही उत्तर है उत्तराखंड। तो केंद्र सरकार ने हाल ही में चीन की सीमा से लगे उत्तराखंड राज्य के गाँवों में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए निर्णय लिया है। भारत का यह राज्य चीन के साथ साढ़े तीन सौ किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है।
तो अब दोस्तों हम लोग 6 अगस्त के ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में चर्चा करते हैं। तो चलिए फिर इसे शुरू करते हैं। तो 1825 बोलीविया ने पेरू से स्वतंत्रता हासिल की। अठारह मद्रास उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। 1906 प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी चितरंजन दास और अन्य कांग्रेस नेताओं ने मिलकर वंदे मातरम समाचार पत्र का प्रकाशन शुरू किया। 1914 ऑस्ट्रिया ने रूस के खिलाफ युद्ध की घोषणा की। 1925 सुरेंद्रनाथ बनर्जी का निधन हुआ। तो अगले और कुछ बिंदु हैं। 1960 क्यूबा ने देश की तमाम संपत्ति का राष्ट्रीयकरण किया। उन्नीस सौ बासठ जमैका को स्वतंत्रता मिली। उन्नीस अमेरिका के नेवादा में विश्व के सबसे प्राचीन वृक्ष प्रोमेथस को काट दिया गया। 1986 भारत के प्रथम टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म हुआ। उन्नीस सौ छियानवे नासा ने मंगल पर जीवन होने की संभावना जताई। 2007 मध्य त्रिनिदाद में एक पुराने हिंदू मंदिर को क्षतिग्रस्त किया गया। 2007 हंगरी के वैज्ञानिकों ने लगभग 80 लाख साल पुराने देवदार के वृक्ष का जीवाश्म प्राप्त करने का दावा किया। सन 2010 जम्मू और कश्मीर में अचानक आई बाढ़ से कम से कम 255 लोग मारे गए। सन 2011 थाईलैंड में प्यूया थाई दल की यिंगलुक शिनवात्रा शुरिवार देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। सन 2012 नासा का क्यूरियोसिटी रोवर मंगल ग्रह पर पहुंचा। तो दोस्तों, ये हमारे 6 अगस्त के करंट अफेयर और ऐतिहासिक बिंदु थे। तो आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो मिलते हैं अगले करंट अफेयर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।